Welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही सुंदर और बहुत आसान Fruit Decoration. तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने संतरे लिए हैं दो, इसी के साथ एक केला लिया है, दो कीवी लिए हैं और कुछ मैंने अंगूर लिए हैं चार से पाँच। तो यहाँ पे हम संतरों को पहले अच्छे से छील लेंगे और ये बहुत ही आसान है इसे बनाना, पर ये दिखता है कॉम्प्लिकेटेड कि काफ़ी सारी मेहनत की होंगी, बट बहुत ज़्यादा मेहनत इसमें नहीं लगती है, फटाफट से ये रेडी हो जाता है। तो संतरे मैंने ऐसे अलग-अलग इसके कर लिए हैं पीसेस। इसी के साथ यहाँ पे मैं बनाना पील कर रही हूँ, आप इसे अच्छे से छील लीजिए। इसके बाद हम ये कीवी का जो टॉप है इसे कट करेंगे और इसका छिलटा उतार लेंगे। ये बहुत ही आसान है, कीवी खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, थोड़ा खट्टा फ्लेवर होता है। ये बहुत ही हेल्पफुल है आपके प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए। तो अगर किसी का प्लेटलेट कम हो गया है तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और अच्छा फ्रूट है ये। तो इसे देखिए, ऐसे मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है, आप भी इसे कट कर लीजिएगा। ये अगर आप डेकोरेशन कर रहे हैं तो आपको इसमें दो कीवी लगती है पूरी। तो देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े मैंने कर लिए हैं। एक कीवी के मैंने आठ से दस टुकड़े किए हैं। साथ ही मैंने ये दूसरा कीवी भी ले लिया है। अभी इसे भी मैं ऐसे पीसेस में कट करूँगी। ये दिखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत प्यारा इसका कलर होता है। तो देखिए एक प्लेट मैंने ले ली है वाइट, बेटर होगा आप वाइट प्लेट ले, इसमें बहुत ही अच्छा दिखेगा ये डेकोरेशन। तो देखिए केले को मैंने ऐसे बीच में से कट कर लिया है और इसे ऐसे प्लेस कर दिया है। इसके बाद हमने जो ये कीवी कट की है, इसके जो टुकड़े हैं इस तरीके से आप झाड़ की तरह लगाइए ताकि ये लगे कि ये झाड़ है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये ग्रीन और वाइट का कॉम्बिनेशन, और इस पे ये ब्लैक स्पॉट्स होते हैं तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। साथ ही मैंने सेंटर पे यहाँ पे एक अंगूर लगा दिया है जिससे कि कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा और सुंदर लग रहा है। बहुत फटाफट ये जो डेकोरेशन है ये हो जाता है और बहुत ही सुंदर भी ये लगता है। तो आप इसे थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए अगर कुछ ऊपर नीचे हो गया है तो। इसके बाद यहाँ पे मैंने ये जो ऑरेंजेस हमने छीले हैं ये हम लगा लेंगे नीचे की तरफ। तो देखिए झटपट पाँच मिनट के अंदर ही हमारा ये जो Fruit Decoration है ये एकदम रेडी हो चुका है। बच्चे भी बेहद ही आसानी से इसे बना सकते हैं। अगर आप Fruit Decoration कंपटीशन में पार्ट ले रहे हैं तो ज़रूर से इसे बनाइएगा। तो अगर मेरी डेकोरेशन आपको पसंद आई है तो ऐसी और सारी डेकोरेशन के लिए please do like, share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching, bye bye and take care.